तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, अगर आप b pharma की पढ़ाई कर रहे हैं, आप किसी भी ईयर में हैं, फर्स्ट ईयर में हैं, सेकंड ईयर में हैं या लास्ट ईयर में हैं, और आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, यूपी, बिहार, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, कहीं से भी बिलोंग करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। दोस्तों, अभी-अभी एक बैड न्यूज़ निकल के आ रही है b pharma वाले बच्चों के लिए, और वो बैड न्यूज़ क्या है आपको सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आखिरी तक ज़रूर देखें वीडियो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपने वीडियो को। तो दोस्तों, वो बैड न्यूज़ है कि अगर आप b pharma की डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं चार साल के बाद, अगर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है पीसीआई में या आपको लाइसेंस लेना है तो आपको Exit exam देना पड़ेगा। एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा और उसके बाद अगर आप उसमें पास होते हैं तब जाके आपको लाइसेंस दिया जाएगा या आपका रजिस्ट्रेशन हो पाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने एक प्रपोजल दिया है Exit exam कंडक्ट कराने के लिए। तो दोस्तों, यहाँ पे विस्तार से देख सकते हैं कि क्या खबर है। The B pharma degree holders across the country will have to take an exit examination before seeking a certificate as a registered pharmacist. यानी कि अगर आप रजिस्ट्रेशन कराने जाते हैं, रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट बनना चाहते हैं, तो आपको एक एग्जिट एग्जामिनेशन देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप पास होते हैं तब जाके आपको लाइसेंस सर्टिफिकेट मिलेगा। तो क्या होता है दोस्तों कि जब आप चार साल का डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं b pharma, तो आपको डिग्री मिलता है और उसके बाद आप जाते हैं स्टेट फार्मेसी काउंसिल में और उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन होता है और आपको लाइसेंस मिलता है मेडिकल स्टोर ओपन करने के लिए। लेकिन आपसे ये नियम हो जाएगा कि आपको Exit exam देना पड़ेगा। अगर आप उसमें क्लियर कर जाते हैं, पास कर जाते हैं, तभी आपका रजिस्ट्रेशन हो पाएगा और आपको लाइसेंस मिल पाएगा आपको मेडिकल स्टोर खोलने के लिए। तो दोस्तों, ये Exit exam आपके नॉलेज को इवेल्युएट करने के लिए या टेस्ट करने के लिए, अ, कराया जाएगा, ऐसा कहना है डॉक्टर प्रमोद का, जो अभी-अभी फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट बने हैं। दोस्तों, गौर करने वाली बात है कि बहुत सारे फार्मेसी कॉलेजेस और कैंडिडेट्स जो है वो बढ़े हैं अगर हम इंजीनियरिंग से कंपेयर करें हाल ही के ईयर्स में, ठीक है। और स्टेट फार्मेसी काउंसिल का कहना है कि उसके पास बहुत सारे जो है वो कंप्लेन आ रहे हैं कि बच्चों के पास जो है बेसिक नॉलेज नहीं है फार्मेसी का, तो इसीलिए पीसीआई ने स्टेप लिया है और प्रपोजल दिया है यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री को। तो एक बार ये अप्रूव हो जाएगा यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री से तो ये एक नियम बन जाएगा, ठीक है। और ये कहना है कि इस एकेडमिक ईयर से Exit exam जो है वो लागू किया जाएगा, यानी कि दो हज़ार इक्कीस और बाईस के एकेडमिक ईयर से आपका Exit exam जो है वो देना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं रजिस्ट्रेशन कराना स्टेट फार्मेसी काउंसिल में। तो बस दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर करिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दिए। बहुत बहुत धन्यवाद।